Hello student, welcome to my channel, my NCERT and Engineering Classes. In this video, we are studying same exercise of exercise 6.2 of class 8, question number 2. What is question number 2? The following numbers are obviously not perfect square. Give reason. नीचे सारे नंबर्स दिए हुए हैं 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 केसेस आपको दिए हुए हैं, वो सारे परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। अब परफेक्ट स्क्वायर कौन से होते हैं? जैसे कि 2 का स्क्वायर 4, 4 का स्क्वायर 16, 3 का स्क्वायर 9, 5 का स्क्वायर 25, सारे ये परफेक्ट स्क्वायर होते हैं। जो किसी का स्क्वायर नहीं होते हैं वो नॉट परफेक्ट स्क्वायर होते हैं। ये, तो ये जो सारे नंबर दिए हैं ये नॉट परफेक्ट स्क्वायर है, मतलब ये सारे किसी के स्क्वायर नहीं होते, लेकिन आपको इनका गिव रीज़न देना है, इनका रीज़न देना है। तो आप इनको कैसे सॉल्व करोगे? Case number one, case number one is 1057। सबसे पहले तो आपको नॉट परफेक्ट स्क्वायर की सारी कंडीशन दी हुई हो, क्वेश्चन में दिया हुआ है एक तो कि सारे ही नॉट परफेक्ट स्क्वायर है, मतलब कि भैया सारे ही किसी के स्क्वायर नहीं है किसी भी नंबर के, तो आप सारे 1 से लेके 10 तक का स्क्वायर आप रफ में बना लेना, साइड में आपका रफ भी एकदम फेयर दिखना चाहिए क्योंकि वही उसका रीज़न है, तो आप साइड में ही बनाइएगा। सारे नंबर का स्क्वायर लिख लीजिएगा, 1 का स्क्वायर, 2 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर, ज़्यादा तक लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप 10 तक ही बहुत रहता है। जल्दी जल्दी लिखिएगा, 6 का स्क्वायर, 7 का स्क्वायर, 8 का स्क्वायर, 9 का स्क्वायर and last one is 10 का स्क्वायर। तो यहाँ पे हम सारे का स्क्वायर लिख लेंगे। आई होप आपको स्क्वायर निकालना आता हो डायरेक्टली, और नहीं आता हो तो ऐसे निकालेंगे। 2 का स्क्वायर मतलब 2 मल्टीप्लाई बाय 2, 3 का स्क्वायर मतलब कि 3 3 का दो बार मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई बाय 3, 5 का हो तो 5 मल्टीप्लाई बाय 5, ऐसे निकालते हैं। 1 1 जा 1, 2 2 जा 4, 3 3 जा 9, 16, 5 5 जा 25, 36, 7 का 49, 8 का 64, 9 का 81 और 10 का 100। ओके स्टूडेंट, ऐसे सारे नंबर्स निकालते हैं। अब इन नंबर की हम एंडिंग लिख लेंगे, तो यहाँ पे आप छोटा सा बॉक्स बना के सारे की एंडिंग लिख लीजिएगा। ओके, तो ये तो ला एक डिजिट का नंबर है तो इसकी एंडिंग 1 है, तो आप 1 ही लिख लीजिएगा, कॉमा, फिर नेक्स्ट ये लिख लिया, फिर नेक्स्ट क्या है 4, फिर नेक्स्ट क्या है 9। ठीक है, ये तो सिंगल सिंगल थे। अब अगर डबल ट्रिपल का केस आ जाए, देखिए डबल का केस यहाँ पे स्टार्ट हो गया और ट्रिपल का भी लास्ट में 10 का, तो आप लास्ट डिजिट ही उठाइएगा सिर्फ, 6 कॉमा 6, 5 कॉमा 5। अब 6 फिर से आ गया और 6 एक बार आ चुका है तो रिपीट आप उसको नहीं करोगे किसी भी नंबर को, तो 6 हम पहले लिख चुके थे, 9 तो 9 भी हम पहले लिख चुके थे, 4 4 भी हमने लिख लिया है, 1 भी हमने लिख लिया है, 0 नहीं लिखा है तो कॉमा 0। ठीक है, अब रीज़न अगर आपको देना हो तो उन नंबर के लास्ट में ये ये नंबर्स आपको आना चाहिए, ये नंबर आपके आना चाहिए। अब केस वन में वन ज़ीरो फाइव सेवन है, लास्ट नंबर क्या है? सेवन। क्या सेवन इंक्लूडेड हो रहा है? सेवन नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, तो सेवन इंक्लूड नहीं हो रहा है। दैट मीन्स ये स्क्वायर भी नहीं है। यही हमारा रीज़न था। तो हम क्या लिखेंगे आंसर में? The last digit is seven. यही हमारा रीज़न है। लास्ट डिजिट इसकी सेवन है, that's why it is a not perfect square. Perfect square नहीं है, मतलब लास्ट डिजिट आपकी इसमें इंक्लूड नहीं हो रही है। तो लास्ट डिजिट आपकी सेवन भी है, इंक्लूड नहीं हो रही है, और लास्ट डेट भी आप लिख दीजिएगा कि लास्ट डेट हमारी सेवन है और इंक्लूड नहीं हो रही है, वो आपके इस बॉक्स में आपको पता चल जाएगा। और चेकर को, जो आपकी कॉपी चेक करेगा, उसको भी इस बॉक्स में समझ में आ जाएगा कि क्यों ऐसा लिखा है। ओके स्टूडेंट, अब सेकंड केस पे आप आइएगा, टू थ्री फोर फाइव थ्री। अब देखिएगा थ्री इंक्लूडेड है क्या? नहीं है, तो आप लिख दीजिएगा the last digit is three, last digit is three. Okay, अब थर्ड केस क्या, केस क्या है आपका? सेवन नाइन टू एट। अब एट, एट इसमें इंक्लूडेड है क्या? नहीं, तो आप ऐसे ही सेम लिख दीजिएगा the last digit is eight. Okay, अब फोर्थ वाला टू, टू इसमें इंक्लूडेड है क्या? नहीं, इसलिए ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, क्योंकि टू किसी का स्क्वायर नहीं होता है। तो आप लिख दीजिएगा लास्ट डिजिट इज टू। अब ज़ीरो, ज़ीरो भी यहाँ पे इंक्लूडेड हो रहा है, लेकिन ज़ीरो अगर बोला जाए तो परफेक्ट स्क्वायर नहीं माना जाएगा, ठीक है। लास्ट डिजिट इज जीरो, इसमें देख लीजिएगा टू, टू आ रहा है क्या? नहीं, तो लास्ट डिजिट इज टू। ऐसे ही आप सारे कर लीजिएगा। Okay student, now come on question number three. What is question number three? Question number three is the square of which of the following will be odd numbers. अगर स्क्वायर करें या नीचे जो नंबर्स दिए गए हैं वो कौन-कौन से ऑड नंबर्स में हैं, ऑड नंबर्स में से कौन-कौन सा है। What is case one? Four three one. ठीक है, आपको ऑड नंबर नहीं पता हो तो मैं बता दूं, ऐसे नंबर जो टू के टेबल में नहीं आते या ऐसे नंबर जो टू से डायरेक्टली डिवाइड नहीं होते, मतलब रिमाइंडर जीरो आना चाहिए, तो ऐसे नंबर जो टू के टेबल में नहीं आते हैं या जो टू से डिवाइड नहीं होते, those number are known as odd numbers. और ऑड नंबर्स मैं यहाँ पे लिख भी देती हूँ, one three five seven nine eleven thirteen and so on, these are odd numbers. Okay, तो लास्ट डिजिट आप देखिएगा, लास्ट डिजिट क्या है? वन। वन ऑड नंबर में आती है क्या? हाँ, तो बस आप इसको मिटा दीजिएगा, तो लिख दीजिएगा इट इज ऑड number. Okay student, second case, what is second case? 2826. 2826, last digit देखिएगा 6 है, क्या 6 2 से डिवाइड होगा या क्या 6 2 के टेबल में आता है? यस, 2 3 जा 6 और 6 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 3 टाइम्स आएगा, 2 1 जा 2, 2 3 जा 6, तो इजीली डिवाइड हो रहा है। तो ये क्या हो रहा है, इट इज, आंसर में लिखिएगा it is not a odd number. Okay student, what is third case? Third case is triple seven nine. Last digit क्या है, आप दिमाग में या पेंसिल से आप लाइन कर लीजिएगा, 9। 9 क्या 2 के टेबल में आता है या क्या 2 के टेबल से डिवाइड करने पर हमारा रिमाइंडर 0 होगा? नहीं, तो इट इज ऑड नंबर। आप फुल सेंटेंस में लिखिएगा it is odd number. What is case four? Case fourth, sorry, case fourth is eight two double zero four. Last digit is 4. 4 2 के टेबल में आता है, 2 2 ज़ा 4 और कटेगा कितने टाइम्स, 2 टाइम्स, 2 1 जा 2, 2 2 ज़ा 4। तो ये क्या हुआ, 2 के टेबल में कट जाएगा, मतलब कि ये ऑड नंबर नहीं हुआ, तो it is not a odd number. Okay, जो 2 के टेबल में आते हैं वो ऑड नंबर्स नहीं होते। Now come on question number 4. What is question number 4? Question number 4 is observe the following pattern and find the missing digit. आपको नीचे दिए गए पैटर्न को ऑब्जर्व करना है, ध्यान से आपको देखना है और मिसिंग डिजिट को फिल करना है, फाइंड करना है। सबसे पहले 11 का स्क्वायर दिया है 1 2 1, ये आपको ऑब्जर्व करना है, ध्यान से आप देखते जाइएगा। फिर 1 0 1 का स्क्वायर दिया है, वो डायरेक्टली कैसे दिया आप देखिएगा, एक ज़ीरो लगाया है तो एक ज़ीरो यहाँ पे लगा दिया, एक ज़ीरो टू के बाद लगा दिया, फिर टू डबल ज़ीरो दिए तो 1 के बाद दो ज़ीरो लगा दिए, 2 के बाद दो ज़ीरो लगा दिए, फिर 4 ज़ीरो दिए रहेंगे तो 4 ज़ीरो के लिए आप क्या बात करिएगा, 1 के बाद 2 ज़ीरो थे तो 2 ज़ीरो लगा दिए, तो हम 1 के बाद 4 ज़ीरो है तो हम 4 ज़ीरो लगा देंगे, 3 एंड 4। और 2 के बाद भी कितने ज़ीरो लगा देंगे, जितने हैं, कितने हैं हमारे पास 4, तो 2 के बाद भी 1 2 3 4, तो आपका नंबर ये हो जाएगा। ठीक है, आप इसको मिटा के ऐसा पास में लिख लीजिएगा, 2 फिर वापस 4 टाइम्स 0 फिर 1। ओके, अब यहाँ पे देखिए आपको 5 वाला 0 वाली टर्म गायब है, बट वो आपको मिसिंग, अ, फाइंड आउट भी नहीं करना है, बस जिसमें ब्लैंक बना हुआ है वो आपको फाइंड आउट करना है। कितने नंबर ऑफ जीरोस हैं यहाँ पे, 6 जीरोस हैं, तो 1 के बाद 1 2 3 4 5 6 जीरोस लगा दीजिएगा। क्या पढ़ना चल रहा था आपका 2, तो 2 के बाद भी how many number of zeros, 6 zeros, तो 1 2 3 4 5 6 और उसके बाद 1। ओके स्टूडेंट, तो आपको ऐसे पैटर्न बनाते जाना है। अगर 7 जीरोस आएंगे तो 1 के बाद 7 जीरोस, 2 के बाद 7 जीरोस और फिर 1।
Now for question number 5, like and subscribe my channel. If you have any query and doubt, please write down in comment box. Bye bye.